Hello everyone, welcome to the video. आज की वीडियो में हम 8th class की Chapter 2 को सॉल्व करेंगे, जो है linear equation in one variable. ये चैप्टर बहुत इजी है, बस हमें इसका थोड़ा सा बेसिक समझना है। सबसे पहले हमें ध्यान में देना है कि जब भी कोई भी वैल्यू x, y, a या b इस फॉर्म में लिखी जाती है तो ये सब होते हैं वेरिएबल, इन्हें वेरिएबल कहा जाता है। और अगर कोई वैल्यू 2, 4 या कोई भी नंबर के रूप में है तो उसे कहा जाता है कांस्टेंट, उसे कहते हैं कांस्टेंट। तो जब भी कोई कांस्टेंट और वेरिएबल एक साथ आते हैं, जैसे मैंने लिखा यहाँ पे थ्री एक्स, तो इसे कहा जाता है टर्म, इसे कहते हैं टर्म। और जब भी कोई कांस्टेंट और वेरिएबल एक साथ आए तो उनके बीच में हमेशा मल्टीप्लिकेशन हो रहा होता है। इसके बाद जो चीज़ हमें समझनी है वो है कि अगर मैं यहाँ पे, अगर मैं यहाँ लिख दूँ three x plus y is equal to ten, तो यहाँ पे पहली टर्म, ये दूसरी टर्म और यहाँ पे ये तीसरी है। तो यहाँ पे जब हमारे पास बीच में इज इक्वल टू का साइन आ जाता है तब ये इक्वेशन बन जाती है। उससे पहले ये क्या थी, उससे पहले ये टर्म्स थी, और जैसे ही इज इक्वल टू लग जाता है ये इक्वेशन बन जाती है। तो शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है three x is equal to two x plus eighteen. ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए हमें सबसे पहले ये ध्यान देना है कि जो वेरिएबल वाली टर्म है हमें इन्हें एक तरफ लेके आना है। लेकिन यहाँ पे हमारे पास दो टर्म्स हैं, टू एक्स और एटीन, और यहाँ पे सिंपल सिर्फ थ्री एक्स है। तो हम यहाँ पे एक्स और एक्स यानी वेरिएबल वाले टर्म्स को एक तरफ लेके आएंगे। तो जो चीज़ पहले से लिखी गई है, जैसे इज इक्वल टू से पहले थ्री एक्स था तो हम पहले उसे ही लिखेंगे। अब हम टू एक्स को इज इक्वल टू के दूसरी तरफ लेके आएंगे, और जब भी इज इक्वल टू के कोई भी टर्म लेफ्ट या राइट जाती है तो उसका साइन चेंज होता है। यहाँ इसके साथ कोई भी साइन नहीं है, मतलब ये प्लस है। तो जब प्लस दूसरी तरफ जाएगा ये बन जाएगा minus two x is equal to, और यहाँ पे रह गया एटीन। तो three x minus two x. और जब हमारे पास जो वेरिएबल होते हैं सेम पावर वाले होते हैं, यहाँ पे एक्स भी पावर वन है, यहाँ पे भी वन है, या सिंपली समझिए जब वैल्यूज़ बिल्कुल सेम होती हैं, वेरिएबल बिल्कुल सेम होते हैं, तो हम उनकी न्यूमेरिकल वैल्यूज़ को डायरेक्टली माइनस करते हैं। तो थ्री में से टू गया, one, x is equal to eighteen, जिसे हम सिंपली कह सकते हैं x is equal to eighteen. तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर वन। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है five t minus three is equal to three t minus five. तो यहाँ पे हमारे पास एक टर्म है टी वेरिएबल वाली, उसके बाद एक कांस्टेंट है, उसके बाद फिर से एक वेरिएबल टर्म है टी वाली, उसके बाद फिर से कांस्टेंट है। तो हम क्या करेंगे, जो वेरिएबल वाली वैल्यूज़ हैं इन्हें एक तरफ लेके आ जाएंगे। यहाँ पे हमारे पास दिया है फाइव टी तो जब हम इस थ्री टी को इस तरफ लेके आएंगे इज इक्वल टू के, या तो यहाँ पे इसके साइन चेंज हो जाएंगे। तो यहाँ पे ये प्लस था, यहाँ पे हो जाएगा minus, minus three t is equal to. अब इज इक्वल टू के दूसरी तरफ हमारे पास क्या बच गया, ये बच गया था माइनस फाइव, तो उसे हम वैसा का वैसा ही लिख देंगे। उसके बाद जो ये माइनस थ्री था ये दूसरी तरफ आएगा, अब ये माइनस है वहाँ जाके हो जाएगा प्लस, तो five t minus three t, five minus two, five minus three is equal to two, two t is equal to, अब यहाँ माइनस है ये प्लस है, माइनस प्लस माइनस, तो फाइव माइनस थ्री टू, और साइन हमेशा बड़ी रकम का तो माइनस, तो यहाँ पे हमें टू टी चाहिए। अब यहाँ पे जब हमने बात करी थी कि जब भी कांस्टेंट और वेरिएबल एक साथ होते हैं तो वो मल्टीप्लिकेशन में होते हैं। अगर कोई यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन में है तो हमें तो सिर्फ टी चाहिए, अब हमें ये टू भी नहीं चाहिए, तो इस टू को हम दूसरी तरफ लेके आएंगे, लेकिन कहाँ रखेंगे, यहाँ ये अगर मल्टीप्लाई कर रहा था तो दूसरी तरफ जाके ये डिवाइड करता है, तो minus two divide by two, two one ज़ार टू, टू वन ज़ार टू, तो टी की वैल्यू आ गई माइनस वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है five x plus nine is equal to five plus three x. यहाँ पे हमारे वेरिएबल हैं फाइव एक्स और थ्री एक्स, पहले हम इन्हें एक तरफ लेके आते हैं। फाइव एक्स यहाँ पे ये प्लस में है तो यहाँ पे आके हो जाएगा minus three x is equal to, यहाँ रह गया था फाइव, अब ये प्लस नाइन दूसरी तरफ जाएगा तो ये बन जाएगा माइनस नाइन, तो five minus three two x is equal to, यहाँ पे ये प्लस फाइव है तो plus minus minus nine minus five four और साइन बड़ी रकम का, तो ये आ गया माइनस फोर। यहाँ पे x की वैल्यू आ जाएगी माइनस फोर, यहाँ पे ये मल्टीप्लाई हो रहा था दूसरी तरफ जाके डिवाइड हो जाएगा, तो टू वन ज़ार टू, टू टू ज़ार फोर, तो x की वैल्यू आ गई माइनस टू। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है four z plus three is equal to six plus two z. अब यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, z वाले वेरिएबल्स को एक तरफ लेके आ जाएंगे। यहाँ आ जाएगा फोर जेड, ये प्लस का है दूसरी तरफ आके ये बन जाएगा माइनस का, इसके साइन चेंज हो जाएगा, ये बन जाएगा minus two z is equal to. अब यहाँ अगर हमें स्टेप एक्स्ट्रा लॉन्ग लेके जाना है और भी ज़्यादा लंबा करना है तो हम क्या लिखते, इस वाले स्टेप को हमें ध्यान नहीं देना है, ये समझाने के लिए मैं कर रहा हूँ। फोर जेड यहाँ पे आता माइनस टू जेड और ये प्लस थ्री वैसा का वैसा ही रहता और यहाँ रह जाता सिक्स। फिर नेक्स्ट स्टेप में हम इस थ्री को दूसरी तरफ लेके जाते, तो वो स्टेप हम स्किप कर रहे हैं क्योंकि वो ऑब्वियस सी बात है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे सिक्स, ये यहाँ पे प्लस का था दूसरी तरफ जाके हो जाएगा माइनस, तो four minus two, two z is equal to three, तो जेड की वैल्यू आ जाएगी थ्री डिवाइडेड बाय टू।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है two x minus one is equal to fourteen minus x. फिर से वही सिंपल सा क्वेश्चन, हम पहले वेरिएबल वाली वैल्यूज़ को एक तरफ लाएंगे। Two x plus x is equal to fourteen plus one, तो टू एक्स प्लस एक्स, अब यहाँ पे सिर्फ एक्स है मतलब यहाँ पे इसके साथ वन है, तो two plus one three, three x is equal to fifteen. अब हमें सिर्फ एक्स चाहिए तो फिफ्टीन यहाँ मल्टीप्लाई में था, दूसरी तरफ जाके डिवाइड, थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन, तो एक्स की वैल्यू आ गई फाइव। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है eight x plus four is equal to three into x minus one plus seven. ये क्वेश्चन थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसे थोड़ा सा ध्यान से समझने की ज़रूरत है। अब सबसे पहले हम इसके कैसे सॉल्व करें, पहले इस क्वेश्चन को फिर से नॉर्मली लिखते हैं। यहाँ हमने लिख दिया eight x plus four is equal to three x minus one plus seven. अब यहाँ पे क्वेश्चन करें कैसे, क्योंकि वेरिएबल टर्म हमें पता है एट एक्स है, लेकिन यहाँ पे तो एक्स माइनस वन भी है, इसके साथ में थ्री भी है, तो क्या पूरी की पूरी टर्म यहाँ लिखनी है? नहीं, ऐसे नहीं करना है। स्टार्टिंग में बॉडमास रूल पड़ा हुआ है, तो वहाँ पे सबसे पहले आता है बी यानी कि ब्रैकेट्स, तो पहले हम ब्रैकेट वाले को सॉल्व करेंगे। कैसे करेंगे, एट एक्स प्लस फोर को हम वैसा का वैसा ही, जब तक हमारे ब्रैकेट सॉल्व नहीं होते हम बाकियों को वैसा ही लिखेंगे। अब ब्रैकेट कैसे सॉल्व होते हैं, ब्रैकेट का मतलब भी मल्टीप्लिकेशन होता है। मल्टीप्लिकेशन में इसमें बस ऐसा होता है कि जो बाहर वाली टर्म होती है वो अंदर की वैल्यूज़ को पूरी तरह से मल्टीप्लाई करती है। तो सबसे पहले थ्री से एक्स को मल्टीप्लाई होगा, तो थ्री इंटू एक्स बन जाएगा थ्री एक्स, फिर माइनस का साइन आएगा थ्री इंटू वन थ्री और यहाँ पे प्लस सेवन। अब ये ब्रैकेट ओपन हो चुका है, अब हम इसे नॉर्मली करेंगे। अब यहाँ पे जो राइट हैंड साइड है, यहाँ पे हमें देखने से पता चलता है कि यहाँ पे दो कांस्टेंट वैल्यूज़ हैं, तो इन्हें हम यहीं पे सॉल्व कर लेंगे। ये माइनस है, ये प्लस है, तो प्लस माइनस माइनस सेवन में से थ्री जाएगा तो कितना रह जाएगा, ये रह जाएगा फोर, और साइन बड़ी रकम का यानी प्लस फोर। तो हमारे यहाँ पे इक्वेशन बन जाएगी eight x plus four is equal to three x plus four. अब एक्स और एक्स वेरिएबल एक तरफ, eight x minus three x is equal to plus four, और ये वहाँ जाके हो जाएगा माइनस फोर, और यहाँ पे ये रह जाएगा five x is equal to zero. अब जैसे ही यहाँ पे ज़ीरो आया तो हमें समझ जाना है कि हमारा आंसर आ चुका है, ये ज़ीरो पे ही ख़त्म हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अगर हम यहाँ पे लिख देते x is equal to zero divide by five तो ये अनडिफाइंड है, ये अनडिफाइंड है, इसे हम सॉल्व नहीं कर सकते। तो अगर दूसरी तरफ और कोई वैल्यू ना रह के सिर्फ ज़ीरो आ रहा है तो हमारा आंसर आ चुका है ज़ीरो। हम ज़ीरो को ही अपना आंसर मान लेंगे, क्योंकि ज़ीरो को किसी भी वैल्यू से डिवाइड करिए वो अनडिफाइंड आता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
X is equal to four upon five x plus ten. अब यहाँ पे भी ब्रैकेट है, यानी पहले हमें ब्रैकेट को सॉल्व करना है। तो हम लिख देंगे x is equal to four upon five से पहले x को मल्टीप्लाई करना है तो ये बन जाएगा four into x, four x divide by five. फिर four into ten, four ten are forty divide by five. अब कुछ बच्चे यहाँ पे इसे डायरेक्टली भी काट सकते हैं, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव एट ज़ार फोर्टी, इस तरीके से, लेकिन मैं वैसा करने के लिए सजेस्ट नहीं करूँगा। क्यों? क्योंकि नीचे की वैल्यू सेम है, तो हम इसे कैसे लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं x is equal to four x plus forty divide by five. अब जो ये नीचे वाली वैल्यू है, अब हम इसे यहाँ से हटाने के लिए क्या करेंगे, अगर ये इस तरफ डिवाइड है तो जब हम इसे इज इक्वल टू के दूसरी तरफ ले जाएंगे ये मल्टीप्लाई में चली जाएगी, तो ये बन जाएगा फाइव एक्स। हमने इसे यहाँ पे मल्टीप्लाई के फॉर्म में रख दिया, तो five x is equal to four x plus forty. तो अब एक्स और एक्स वाली वैल्यूज़ को एक साथ लिखेंगे, five x minus four x, four minus क्यों आया, क्योंकि ये यहाँ पे इसका प्लस का साइन है, जब दूसरी तरफ आएंगे तो माइनस हो जाएगा, इज इक्वल टू फोर्टी। तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, एक्स की वैल्यू आ जाएगी फोर्टी। इस तरीके से इसे ईजिली सॉल्व किया जा सकता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है two x upon three plus one is equal to seven x upon fifteen plus three. तो यहाँ पे हमारे पास वेरिएबल वाली टर्म्स हैं टू एक्स अपॉन थ्री और सेवन एक्स अपॉन फिफ्टीन। हम इन्हें एक साथ लिख लेंगे और कांस्टेंट वाली वैल्यूज़ को भी एक तरफ लिख लेंगे। तो सबसे पहले टू एक्स अपॉन थ्री, जब हम सेवन एक्स को इज इक्वल टू के दूसरी तरफ लाएंगे तो इसका साइन चेंज हो जाएगा। अभी ये प्लस का है तो अभी यहाँ पे हो जाएगा माइनस। मैंने यहाँ प्लस क्यों लिखा, जब किसी भी नंबर या वेरिएबल के साथ कोई भी साइन नहीं होता वो पॉजिटिव होता है। तो यहाँ लिख दिया मैंने seven x upon fifteen is equal to, यहाँ रह गया था थ्री और यहाँ पे आ जाएगा minus two, sorry minus one, one है। तो अब हमें यहाँ पे क्या करना है, अब हम इन्हें डायरेक्टली सॉल्व नहीं कर सकते, क्यों, क्योंकि इनके डिनोमिनेटर जो हैं अलग अलग हैं। तो सबसे पहले हमें इनका एलसीएम लेना होगा। अब इसे लॉन्ग वे में भी कर सकते हैं और शॉर्ट वे में भी कर सकते हैं। लॉन्ग वे में कैसे करना है वो मैं यहाँ साइड में बता देता हूँ। सबसे पहले हम थ्री और फिफ्टीन का एलसीएम लेंगे, थ्री से शुरू करेंगे, थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन और फाइव वन ज़ार फाइव। तो एलसीएम हो जाएगा थ्री इंटू फाइव फिफ्टीन। फिर हमें करना क्या होता है कि जो ये टू एक्स अपॉन थ्री है इसका जो डिनोमिनेटर है इसको फिफ्टीन के इक्वल बनाना पड़ता है। तो थ्री को फिफ्टीन कैसे बनाएंगे, फाइव से मल्टीप्लाई करके, तो ऊपर भी फाइव से मल्टीप्लाई करना होता है। तो ये बन जाएगा टू फाइव ज़ार ten x divide by fifteen, और ये तो ऑलरेडी फिफ्टीन है तो इसे कोई भी चेंज नहीं करेंगे। तो यहाँ पे हम टू एक्स अपॉन थ्री की जगह लिखेंगे टेन एक्स अपॉन फिफ्टीन, फिर हम इसे सॉल्व करेंगे। तो हमें पता चल गया कि इनका एलसीएम आने वाला है फिफ्टीन। तो अब मैं इसे डायरेक्टली कर लूँगा कि थ्री को फिफ्टीन कैसे बनाना है, थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन। तो पहले ऊपर भी फाइव से कर लूँगा, two into five ten x upon fifteen minus seven x upon fifteen is equal to two. अब हम इसे डायरेक्टली सॉल्व कर सकते हैं। जब नीचे की वैल्यू सेम हो यानी डिनोमिनेटर सेम हो तो हम ऊपर वाले इक्वेशंस को या ऊपर वाले वेरिएबल्स को डायरेक्टली सॉल्व करेंगे। तो टेन माइनस सेवन आ जाएगा हमारे पास three x upon fifteen is equal to two. अब हमें चाहिए यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक्स, हमें बाकी किसी वैल्यू से अब हमें सिर्फ यहाँ पे एक्स चाहिए। तो अब हम क्या करेंगे, हम लिखेंगे x is equal to two. अब फिफ्टीन यहाँ पे मल्टीप्लाई, अब फिफ्टीन यहाँ डिवाइड में है तो दूसरी तरफ जाके ये मल्टीप्लिकेशन में चला जाएगा और थ्री जो मल्टीप्लिकेशन में था वो डिवाइड में चला जाएगा। तो अब हम इसे कैसे सॉल्व करेंगे, थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन। तो यहाँ पे फिर हम मल्टीप्लाई करेंगे टू इंटू फाइव टेन, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी टेन। तो हमारा आंसर आ गया टेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है two y plus five upon three is equal to twenty six upon three minus y. बहुत ही ईजी क्वेश्चन, फिर से हम वही करेंगे, वेरिएबल्स को एक तरफ लाएंगे। Two y plus y is equal to यहाँ हमारे पास रह गया twenty six upon three minus five upon three, तो ये बन जाएगा three y is equal to, अब यहाँ पे नीचे के डिनोमिनेटर ऑलरेडी सेम है तो हम डायरेक्टली सॉल्व करेंगे। ट्वेंटी सिक्स माइनस फाइव कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा ट्वेंटी वन अपॉन थ्री, और इसे हम यहाँ पे डिवाइड भी कर सकते हैं, थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री सेवन ज़ार ट्वेंटी वन। तो y की वैल्यू आ जाएगी, सबसे पहले यहाँ पे three y is equal to seven लिख लेते हैं। अब हमारे पास y है तो हम ये लिखेंगे सेवन, यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन में था तो यहाँ हो जाएगा ये डिवाइड में, y की वैल्यू आ जाएगी सेवन डिवाइड बाय थ्री। हमारा लास्ट क्वेश्चन है three m is equal to five m minus eight upon five. बहुत ईजी क्वेश्चन है, फिर से वैसे सॉल्व करेंगे। थ्री एम अब इज इक्वल टू के दूसरी तरफ से जब हम फाइव एम को लाएंगे तो sign change minus five m is equal to minus eight upon five. अब ये प्लस है, प्लस माइनस माइनस, पाँच में से तीन गए दो। साइन जो भी करने के लिए कहें, जैसे यहाँ प्लस है यहाँ माइनस है, प्लस माइनस माइनस होता है, तो हमेशा बड़ी से छोटी वैल्यू को माइनस कर देना है। तो पाँच में से तीन गया दो, और साइन बड़ी रकम का लगाना है तो यहाँ आ जाएगा minus two m is equal to minus eight upon five. अब हमें चाहिए सिर्फ और सिर्फ एम, तो हम लिख देंगे m is equal to minus eight, और यहाँ पे हम माइनस से माइनस को कट भी कर सकते हैं, तो यहाँ पे हमारे पास सिर्फ रह जाएगा एट अपॉन फाइव। यहाँ पे ये मल्टीप्लिकेशन में था तो यहाँ पे ये डिवीजन में आ जाएगा, तो अब हम इसे कट कर लेंगे, टू वन ज़ार टू, टू फोर ज़ार एट, तो हमारे पास एम की वैल्यू आ गई फोर अपॉन फाइव। तो ये हमारी exercise कंप्लीट होती है। अगर कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हैं।